आप देख रहे हैं anokha post. वैसे तो अक्सर सिवान की सियासत की बात होती है, लेकिन आज हम आपको जिले की व्यवसाय और अर्थव्यवस्था के बारे में बताने जा रहे हैं। इंडस्ट्री के नाम पर यहाँ गिनाने को कुछ नहीं है। सूता फैक्ट्री जैसे मिले थी, वो भी दशकों से बंद पड़ी हैं। ऐसे में यहाँ की अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा सहारा स्वाभाविक तौर पर कृषि है। कृषि क्षेत्र में उपयोग किए जाने वाले कुल खेती योग्य क्षेत्र यानी कि शुद्ध क्षेत्रफल का बहत्तर दशमलव छः प्रतिशत भूमि कवरेज लेता है। इसके अलावा bihar में सिवान का सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी दसवीं सबसे बड़ी है। जिले में गेहूं, चावल, मक्का, गन्ना और आलू आदि अन्य सामान की उपज होती है। क्षेत्र में फसल की उत्पादकता बढ़ाने के लिए नई कृषि पद्धतियों का उपयोग किया जाता है। लघु उद्योगों और कारीगर आधारित उद्योगों के वर्चस्व वाले लघु उद्योग राज्य में औद्योगिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, लेकिन इन वर्षों में औद्योगिक परिदृश्य में धीरे धीरे गिरावट देखा जा रहा है। यहाँ के औद्योगिक क्षेत्र लकड़ी और लकड़ी के फर्नीचर, चमड़े आधारित उत्पादों और कागज आधारित उत्पादों से जुड़े छोटे उद्यम इकाइयों पर आधारित हैं। वर्तमान में चार औद्योगिक यूनिट संचालित हो रही हैं, जिनमें से दो सीमेंट यूनिट हैं। bihar में अन्य जिलों की तुलना में सिवान जिले में कारीगर आधारित उद्योग की एक बड़ी क्षमता है। इससे पहले सिवान में हथकरघा निर्मित चादरें, तौलिया, लुंगी, मच्छरदानी, शॉल और साड़ी का उत्पादन होता था। सरकार औद्योगिक विकास में सुधार और कमजोर अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने के लिए व्यापक योजना बना रही है, जिससे औद्योगिक उत्पादन को जारी रखा जा सके। हाल ही में प्रस्तावित योजनाओं में से एक कृषि आधारित कुटीर उद्योग को लगाने की बात है। वहीं प्रचुर मात्रा में पशु जनसंख्या के कारण दूध आधारित उद्योगों के विकास में पहल करने का भी प्रस्ताव है। शहरी सिवान के औद्योगिक प्रोफाइल में भोजन और अन्य उपभोग्य वस्तुओं की खुदरा बिक्री शामिल है। विशेष रूप से रेस्तरां, भोजन स्टॉलों, होटल, चाय की दुकानों और किरानों की दुकानों पर केंद्रित है। अन्य खुदरा गतिविधियों में शामिल है फार्मेसी, हार्डवेयर की दुकानें और इंटरनेट और कंप्यूटर केंद्र और बड़े सेवा गतिविधियों में कृषि उपज का थोक कारोबार शामिल है। कंस्ट्रक्शन क्षेत्र की सेवाएं काफ़ी बढ़ रही हैं, क्योंकि इस क्षेत्र में अधिक लोग निवेश कर रहे हैं, क्योंकि कई लोग विदेश से वापस सिवान को लौट रहे हैं। आर्थिक आधार भी है। इस कारण कई स्कूल, कॉलेज, बैंक, स्वास्थ्य देखभाल उद्योग, रेल और दूरसंचार द्वारा समर्थित है। अगर सरकार सिवान पर थोड़ा ध्यान दे तो वहां के लोग बहुत कुछ कर सकते हैं, क्योंकि सिवान जिले के ज़्यादातर लोग विदेशों से कमा कर लौटते हैं और अपना खुद का बिजनेस करना चाहते हैं। अगर सरकार इनकी थोड़ी सी मदद के लिए आगे बढ़े तो सिवान bihar को एक नया रूप दे सकता है।